प्यारे बच्चों, सुप्रभात। संस्कृत की कक्षा में आज का विषय है दिनचर्या। कक्षा तीन, संस्कृत-पीयूषम्, दसवां पाठ, दिनचर्या। एक विद्यार्थी के रूप में हमारी दिनचर्या क्या होनी चाहिए, हमारा स्वस्थ दैनिक क्रियाकलाप कैसा होना चाहिए, इन बातों को इस पाठ में संस्कृत में बताया गया है। आइए हम लोग एक बालिका की दिनचर्या को देखते हैं, जिनका नाम है शोभा। ये पैर से दिव्यांग भी हैं। आइए पढ़ते हैं दिनचर्या। शोभा प्रातः उत्तिष्ठति। शोभा उनका नाम है, प्रातः माने सवेरे, उत्तिष्ठति माने उठती हैं। शोभा प्रातः उठती हैं। शोभा फेनिलेन हस्त प्रक्षालनम करोति। शोभा फेनिलेन माने साबुन, साबुन से, हस्त माने हाथ, प्रक्षालनम माने धोना, करोति माने करती हैं, प्रक्षालन माने साफ करना। शोभा साबुन से हाथ साफ करती हैं। शोभा मुखम दंतान च क्षालनम करोति। शोभा मुखम माने मुख, दंतान माने दांतों को, च माने और, क्षालनम माने साफ, करोति माने करती हैं। शोभा मुख और दांतों को साफ करती हैं। अनिलः स्नानं करोति। ये अनिल जी हैं। अनिल स्नान, स्नानम माने स्नान, करोति माने करते हैं। अनिल स्नान करते हैं। शोभा भोजनम करोति। शोभा भोजनम माने भोजन, करोति माने करती हैं। शोभा भोजन करती हैं। अनिलः भोजनम करोति। अनिल माने अनिल, भोजनम माने भोजन, करोति माने करते हैं। अनिल भोजन करते हैं। शोभा विद्यालयम गच्छति। शोभा विद्यालय माने विद्यालय, गच्छति माने जाती है। शोभा विद्यालय जाती है। अनिलः विद्यालयम गच्छति। अनिल माने अनिल, विद्यालय माने विद्यालय, गच्छति माने जाते हैं। अनिल विद्यालय जाते हैं। शोभा अध्ययनम करोति। शोभा अध्ययनम माने पढ़ाई, करोति माने करती हैं। शोभा पढ़ाई करती हैं। अनिलः अध्ययनम करोति। अनिलः माने अनिल, अध्ययनम माने पढ़ाई, करोति माने करती हैं। अनिल पढ़ाई करते हैं।
सायंकाले शोभा मित्र सह क्रीडति। सायंकाले माने शाम को शोभा माने शोभा मित्र है माने मित्रों के, सह माने साथ, क्रीडति माने खेलती हैं। शाम को शोभा मित्रों के साथ खेलती हैं। आइए इस पाठ के शब्दार्थ को देखते हैं। उत्तिष्ठति माने उठती है, उठता है। हस्त प्रक्षालनम माने हाथ धोना। फेनिलेन माने साबुन से। छालनम करोति, धोती है, धोता है। सह माने साथ। गच्छति माने जाती है, जाता है। क्रीडति माने खेलती है, खेलता है। आइए इस पाठ के अभ्यास को देखते हैं। मौखिक वाक्यों को पढ़िए। अमनः दंत छालनम करोति। अमन दांत साफ़ करता है। डेविडः स्नानम करोति। डेविड स्नान करता है। जया पठति। जया पढ़ती है। सलमा विद्यालयम गच्छति। सलमा विद्यालय जाती है। लिखित, अब लिखित इसको काफी पे लिखना भी है। उदाहरण के अनुसार वाक्य बनाइए। जैसे यहाँ देखिए शब्द दिए गए हैं, रमा, छात्र, अध्यापक, माता। तो पहला बना दिया गया क, रमा हस्त प्रक्षालनम करोति, छात्र हस्त प्रक्षालनम करोति, अध्यापक हस्त प्रक्षालनम करोति, माता हस्त प्रक्षालनम करोति। इस प्रकार से वाक्य बना लेंगे। दूसरा है, उदाहरण के अनुसार वाक्य लिखिए। जिस तरह से उस उदाहरण में वाक्य लिखा गया वैसे लिखना है। शोभा क्रीडति, शोभा गच्छति, शोभा पठति, शोभा उत्तिष्ठति। ये यहाँ पर वाक्य लिख देना है। पहला लाइन ये लिख दिया गया है, दूसरा लाइन आपको लिखना है, तीसरा लाइन इसको इसको जोड़ के बनाना है, चौथा लाइन इसको और इसको जोड़ के यहाँ पर लिख देना है। सुमेलित कीजिए, तीसरा है सुमेलित कीजिए। स्नानम करोति, मयूरः नृत्यति, फलम खादति, फेनिलेन हस्त प्रक्षालनम करोति। ठीक है, स्नान करता है, मयूर नाचता है, फल खाता है, साबुन से हाथ धोता है। इस प्रकार इस पाठ को के अभ्यास को आप लोग कॉपी पे लिखिएगा। मिलेंगे अगले पाठ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।